Hello everyone, this is Dr.Supriya Sonalika. Very good morning to all of you. आज का जो हमारा क्लास है वो यूजी सेमेस्टर वन के स्टूडेंट्स के लिए है और यूजी सेमेस्टर वन के स्टूडेंट के लिए ये कोर्स जो है उसके अंतर्गत पेपर वन जो है an introduction to political theory, उसके अंतर्गत आज एक बहुत महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे, जिस जिस जिसका नाम है Power, जिसको हिंदी में कहते हैं शक्ति। शक्ति की अवधारणा बहुत ही प्राचीन है और यह जो है राजनीति का केंद्रीय जो विषय है इसको माना जाता है और शक्ति पूरी राजनीति के राजनीति के इर्द गिर्द जो है वो हमें घूमती हुई या चारों तरफ नज़र आती है जब हम लोग इसका स्टडी करते हैं, चाहे वो हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अंतर्गत करें, चाहे हम हम राजनीति के अंतर्गत करें, तो हर जगह जो है यह अपनी केंद्रीय भूमिका में हमें नज़र जो है वो आती है। और प्राचीन काल में सुकरात और प्लेटो ने शक्ति का अध्ययन जो है आदर्शवादी और मानवीय दृष्टिकोण से किया था, किंतु थेसीमेकस, अरस्तु, हॉब्स तथा मैकियावेली ने शक्ति का यथार्थ रूप से अध्ययन किया है और इन्होंने भी शक्ति का गहराई से अध्ययन नहीं किया, यद्यपि शक्ति को राज्य के विशिष्ट तत्व के रूप में देखा है। प्राचीन भारतीय साहित्य दंड दंड नीति के अंतर्गत शक्ति का अध्ययन किया गया और बाद में जब विश्व में राष्ट्र राज्यों का उदय हुआ तो शक्ति की अवधारणा को विशेष बल मिला जब राष्ट्र राज्यों का उदय हुआ और शक्ति को राज्य के बाह्य संबंधों को निर्धारित करने के लिए एक महत्वपूर्ण मतलब काफ़ी महत्वपूर्ण समझा जाने लगा। और वर्तमान में हम जिन शक्तिवादियों के विचारों का अध्ययन करते हैं उसमें Lasswell, Max Weber, Catlin, Merriam, Bertrand Russell, Wating Watingson Wattings तथा मॉर्गेनथाउ आदि के नाम उल्लेख उल्लेखनीय हैं। मैक्स वेबर ने शक्ति के अध्ययन के को एक नवीन रूप दिया है और उसने इसका समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण के पृष्ठभूमि में इसका अध्ययन किया है और इसके क्षेत्र को व्यापक बनाया है। शक्ति संबंधों का क्रमबद्ध अध्ययन मुख्यतः जो है कैटलिन तथा गोल्ड हैमर तथा शिकागो स्कूल के राजनीतिक विद्वानों के विद्वानों राजनीति विज्ञान के विद्वानों ने किया और इस संदर्भ में मॉर्गेनथाउ का योगदान का महत्वपूर्ण था, क्योंकि उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में शक्ति शक्ति संबंधों की भूमिका का अध्ययन किया है और किया है। तो ये तो कुछ बेसिक चीज़ें थी। इसके बाद हम लोग देखेंगे इसकी परिभाषाएँ जो विभिन्न विद्वानों के द्वारा दी गई है और शक्ति के अध्ययन तथा उसकी व्याख्या करने में बहुत बड़ी बहुत बड़ी कठिनाई यह है कि विभिन्न विद्वान ने शक्ति के मिलते जुलते जो शब्द हैं शक्ति के स्थान पर उसका प्रयोग किया है और इस प्रकार शक्ति शब्द का पर्याय के रूप में प्रभाव, बल, सत्ता तथा प्रभुत्व, इन्फ्लुएंस, फोर्स, अथॉरिटी तथा डोमिनेंस तो आदि शब्दों का प्रयोग किया गया है। और इसी कारण चार्ल्स ई मैरियम ने यह परामर्श दिया है कि नित्य प्रति शक्ति की विविध रूपों का प्रयोग हो रहा है, अतः हमें शक्ति की परिभाषा के विवाद में नहीं पड़ना चाहिए, किंतु विषय को भली भांति समझने के लिए समझ समझने के लिए विद्वान विद्वानों द्वारा शक्ति की जो व्याख्या की गई है उसको हम लोग एक संक्षेप में उसका अध्ययन करेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो सर्वप्रथम रॉबर्ट बियर्स्टेड रॉबर्ट बियर्स्टेड एक विचारक हैं, उन्होंने कहा है कि शक्ति जो है वो बल प्रयोग की करने की योग्यता है, ना कि उसका वास्तविक वास्तव में प्रयोग किया जाना। और इसी बात को मैकाइवर ने अपने शब्दों में व्यक्त किया है और उन्होंने कहा है कि शक्ति होने से हमारा आशय व्यक्तियों को या व्यवहार को नियंत्रित करने, विनियमित करने तथा निर्देशित करने की क्षमता से है। शेरुड एक विचारक हैं, उन्होंने कहा है कि शक्ति आदेश देने की क्षमता है। इस प्रकार शक्ति उस क्षमता को कहते हैं जिसके जिसमें बल प्रयोग करने की योग्यता होती है और स्वयं बल प्रयोग करने के लिए आवश्यकता नहीं होती। कैटलिन ने अपनी पुस्तक सिस्टमैटिक थ्योरी में शक्ति की कल्पना को स्पष्ट करते हुए कहा है कि प्रत्येक व्यक्ति में अपनी आकांक्षाएँ आकांक्षाओं को पूरा करने की प्रबल इच्छा होती है और यही आकांक्षाओं को पूरा करने का मुख्य साधन होती है और इन आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए स्वतंत्रता की आवश्यकता होती है और शक्ति उस स्थिति को कहते हैं जिसके द्वारा आकांक्षाओं की पूर्ति संभव होती है। कैटलिन ने कहा है कि शक्ति व्यक्ति में एक सामान्य प्रवृत्ति होती है, वह स्वयं में आधारभूत लक्ष्य नहीं होती।
आगे जो विचारक आते हैं लासवेल, उन्होंने कहा है कि राजनीतिक सिद्धांत में शक्ति की अवधारणा सबसे ज़्यादा मौलिक है, फंडामेंटल है। और लासवेल ने इब्राहिम कैप्लन के साथ लिखे अपने उनकी जो कृति है politics and society, sorry power and society, और उस पावर एंड सोसाइटी के अंतर्गत उन्होंने कहा है कि एक अनुभविक अध्ययन के रूप में राजनीति, राजनीतिक शक्ति के स्वरूप को बनाने तथा उसमें भाग लेने का अध्ययन है। लासवेल ने अपनी पुस्तक, उनकी एक दूसरी पुस्तक है politics who gets what when and how में शक्ति का की विस्तृत व्याख्या की है। उनकी दृष्टि में शक्ति प्रभाव का पर्यायवाची है और उनका कहना है कि समाज में प्रत्येक व्यक्ति सदैव कुछ मूल्यों और मूल्यवान वस्तुओं को प्राप्ति की प्राप्ति के लिए प्रभाव डालने का प्रयास करता है और जिसमें उसको उसका इच्छित प्रभाव या पद आदि प्राप्त हो जाता है। और इस प्रकार राजनीति के अध्ययन का मुख्य उद्देश्य है कि कौन क्या कब और कैसे प्राप्त करता है। मैक्स वेबर ने शक्ति की व्याख्या समाजशास्त्रीय संदर्भ में की है और इसको एक नया रूप देने का प्रयास किया है और उसके द्वारा की गई व्याख्या से शक्ति का स्वरूप बहुत व्यापक हो गया है। और वेबर ने कहा है कि समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से शक्ति की अवधारणा अत्यधिक विस्तृत है। समाज में विद्यमान सोची जा सकने वाली परिस्थितियाँ और सभी सामाजिक संबंध शक्ति रखने वाले व्यक्ति को एक निश्चित स्थिर निश्चित स्थित स्थिति में अपना अपनी इच्छा को आरोपित करने की शक्ति प्रदान करते हैं। ठीक इसी तरह से मॉर्गेनथाउ ने शक्ति की अवधारणा की व्याख्या अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में कर, करते हुए कहा है कि विभिन्न प्रकार की राजनीति के समान अंतर्राष्ट्रीय राजनीति भी शक्ति के लिए संघर्ष है, शक्ति के लिए संघर्ष है। और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को चाहे जो चाहे जो भी अंतिम लक्ष्य हो, निकट भविष्य का लक्ष्य सदैव शक्ति की प्राप्ति करना होता है। तो ये कुछ विषय इसकी परिभाषाएँ थी जिसको हमने देखा और इन परिभाषाओं को पढ़ने के बाद इसकी कुछ विशेषताएँ बाहर निकल कर आती हैं इनको पढ़ने के बाद। तो हम लोग उसको देखते हैं कि शक्ति की जो विशेषताएँ हैं वो क्या हैं। तो पहली जो इसकी विशेषता है कि शक्ति की अवधारणा जो है वो संबंधात्मक है, संबंधात्मक है। यह जो है the concept of power is relational.
ठीक है, तो शक्ति की अवधारणा क्या है? संबंधात्मक है। इसका आशय यह है कि शक्ति उन दो पक्षों के संबंधों को प्रकट करती है जिसमें से एक के पास शक्ति होती है और दूसरा जिस पर शक्ति का प्रयोग किया जाता है। दूसरा जो इसकी विशेषता है वह है शक्ति परिस्थितियों पर निर्भर करती है। Power depends upon the situation. तो शक्ति परिस्थितियों पर निर्भर करती है। परिस्थितियों के बदलने पर शक्ति का अनुभव कम या अधिक हो सकता है। लोकतांत्रिक और अधिनायकवादी परिस्थितियों की समीक्षा से इसे भली प्रकार से समझा जा सकता है। सन 1975 के आपातकाल की स्थिति और उसके पूर्व की लोकतांत्रिक परिस्थितियों में शक्ति का भारतवासियों ने भिन्न भिन्न प्रकार से अनुभव किया। यद्यपि शक्तिधारक दोनों परिस्थितियों में समान थे, दूसरे शक्ति निश्चित पदों पर, पदों एवं भूमिकाओं में भी निहित होती है और इतना ही नहीं, एक ही पद पर दो भिन्न भिन्न प्रतिभा वाले व्यक्तियों के पदासीन होने पर वास्तविक शक्ति और प्रभाव का पृथक पृथक अनुभव होता है। अमेरिकी, अमेरिका के संबंध में अमेरिकी, अमेरिका के किन्हीं दो राष्ट्रपतियों की शक्ति इस, इस संबंध में हम तुलना करके अध्ययन देख सकते हैं। दो, कि दोनों को सेम पद पोजीशन मिला, लेकिन किसी ने बहुत अच्छा शक्ति का प्रयोग करके उसको किया और किसी ने कम किया, या किसी ने सकारात्मक दृष्टिकोण से किया, किसी ने उतना सकारात्मक दृष्टिकोण से नहीं किया। तीसरा जो महत्वपूर्ण है कि शक्ति के पीछे अनुशक्तियाँ विद्यमान होती हैं। That means शक्ति की अवधारणा अनुशक्तियों के अभाव में अकल्पनीय है। यद्यपि शक्ति के पीछे अंतिम अनुशक्ति का स्वरूप दमनात्मक या पीड़ा, उत्पीड़क, उत्पीड़क होता है, किंतु वास्तविक अनुशक्तियाँ ही अनुशक्तियाँ हैं प्रभाव, प्रोत्साहन और बल। दमनात्मक अनुशक्ति का प्रयोग अंतिम शक्ति के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट है, शक्ति के लक्ष्य भी समान नहीं होते। जो शक्ति का लक्ष्य है, the ends are not always the same. तो शक्ति का आदर्श और उसके लक्ष्य सदैव जो है वो बदलते रहते हैं। और प्राचीन यूनानी दार्शनिकों की दृष्टि से शक्ति का लक्ष्य सामूहिक हित था, जबकि यथार्थवादी विचार को जो दार्शनिक थे उनकी दृष्टि से शक्ति का लक्ष्य सदैव व्यक्तिगत हित था या स्वहित था। वर्तमान में भी कल्याणकारी राज्यों का आदर्श जनहित माना जाता है, यद्यपि शक्तिधारक अनेक बार स्वहित की पूर्ति करते हुए दिखाई देते हैं।
पांचवा जो इसकी विशेषता है वह है कि यह एक, यह सैनिक शक्ति से भिन्न है। It's is different from the military power. तो जब हम सैनिक शक्ति की बात करते हैं तो हम हिंसा पर आधारित उस शक्ति की कल्पना करते हैं जो वास्तविक बल प्रयोग से संबंधित होती है, किंतु शक्ति से आशय वास्तविक बल प्रयोग से ना होकर बल प्रयोग करने की क्षमता से है। अतः सैनिक शक्ति राजनीतिक शक्ति की अवधारणा से भिन्न होती है और राजनीतिक शक्ति मुख्यतः मनोवैज्ञानिक है और इसकी यह मान्यता है कि कुछ व्यक्ति अन्य, अन्यों की क्रियाएं एवं उसके मस्तिष्क को नियंत्रित करते हैं, अतः उन्हें वास्तविक बल प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं होती है। और लास्ट जो इसकी विशेषता है कि वास्तविक शक्ति धारकों की पहचान करना कठिन है। इसका क्या मतलब है कि प्रत्येक समाज में ऐसे व्यक्ति होते हैं जो वास्तविक शक्ति रखते हैं और नीति निर्धारण आदि में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है, किंतु वे पर्दे के पीछे छिपे हुए होते हैं और उनको पहचानना कठिन होता है। चुनाव में राजनीतिक दलों को चंदा देकर वे अपने प्रत्याशियों को विभिन्न प्रकार की सहायता देकर पूंजीपति विधायिकाओं पूंजीपति विधायिकाओं में अपना प्रभाव स्थापित करते हैं और बाद में पर्दे के पीछे बैठे सरकारी नीति निर्धारकों को भी प्रभावित करते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि शक्ति का जो वास्तविक प्रयोग करने वाला कोई और होता है और उसको बैक डोर से पीछे के से कोई और उसको उसका प्रयोग जो है वो करता हुआ हमें दिखाई देता है। तो ये इसकी विशेषताएं थी जो हमने देखा कि इसकी छह विशेषताओं की हमने चर्चा की। पहले हमने डिफिनीशंस की चर्चा की, किसी ने इसको बल प्रयोग करने की योग्यता बताया तो किसी ने इसको जो है आकांक्षाओं की प्रबल इच्छा पूरे करने के बारे में बताया, और हर व्यक्ति ने अलग-अलग ढंग से अपने अपने दृष्टिकोण से शक्ति की जो है को परिभाषित किया और इनके आधार पर इनके कुछ विशेषताओं का वर्णन किया गया जो मैंने आपको बताया। I hope आपको समझ में आया हो। हम लोग आज का क्लास यहीं समाप्त करते हैं। नए टॉपिक के साथ हम लोग इसके अगले पार्ट में मिलेंगे, जिसमें हम लोग इसके शक्ति के विविध रूप जो हैं, डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ पावर्स है, इसकी चर्चा करेंगे। तब तक के लिए घर में रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें। Thank you all of you.